नमश्कार स्टेट नियूस पुलेटिन में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ नील कमल सिहाग पहले रुख करते हैं हैं हैडलाइन्स की और कॉंग्रेस में अब पाइलेट नहीं माकन फॉर्मूला चलेगा पी सी सी में बंद हुई जन सुनुवाई जिलों में जाएंगे मंत्री बीडी सी सदस्य हत्याकांड का परदाफाश तीन गिरफतार लाइसेंसी पिस्टल से मारी गई थी गोली ओटो में बैठी सवारी की जेव से नगीने चुराने वाली गुजराती गैंग का खुलासा और अब खबरे विस्तार से पुर्व पी सी सी चीफ सचिन पाइलेट के समय राजस्थान कॉंग्रेस कमेटी कार्याले में शुरू जन सुनुवाई का सिस्टम अब इस ताई रूप से बंद कर दिया गया है सरकार के मंत्री अब पी सी सी में जन सुनुवाई नहीं करेंगे इसके बजाए अब वे प्रदेश परभारी अजय माकन के नए फॉर्मुले पर काम करते हुए जिलों में जाकर जन सुनुवाई करेंगे तेफ और मुले के अनुसार अब मंत्रियों को हर महीने जिले में जन सुनवाई करके अपनी रिपोर्ट कॉंग्रेस के परदेशा ध्यक्ष और सीएम को देनी होगी नए परदेश परभारी के रूप में कारेभार संभालने वाले अजे माकन ने PCC की बजाए जिलों में जन सुनवाई का सिस्टम शुरू कर दिया है आपको बता दें कि PCC में होने वाली मंत्रियों की जन सुनवाई का ग्रास रूट इस्तर पर आम जनता और कारेकरताओ में कोई खास परभाव नहीं पड़ा रहा था कॉंग्रेस में रनीती कारों का मानना है कि PCC की जन सुनवाई की बजाए जिलों में आम जनता की सुनवाई से ज़्यादा परभाव पड़ता है और वहीं उतर परदेश राज्ये के जोन पुर जिले में सुनवार की देर शाम अग्यात बाइक सवार बदमाशों द्वारा ताबर तोड गोलियां बरसा कर BDC सदेस्यकों मौत के घाट उतारने वाले शूटर समेथ तीन आरोपियों को केराकत पुलिस ने आज गिरफतार क प्रियों की गई लाइसेंसी पिस्टल एक रिवॉल्वर और कार्थूस भी बरामद हुआ है हत्या के पीछे पुरानी रंजिश सामने आई है बीते पाच अक्टूबर की देर शाम बाइक सबार अग्यात बदमाशों ने केराकत थाना शेत्र के मनियारा रोड के पास शेत् वासी मुरलीपुर को गोली मार कर हत्या कर दी थी हत्या के बाद से पुरे शेत्र में दहशत का माहल कायम हो गया था S.P. ने इस हत्याकांड का परदा फास्ट करने के लिए S.P.C.T. के नेतर्तव टीम गटित किया था के राकत पुलिस ने इस हत्याकांड में शामिल तीन आरोपियों की सरकी रेलवे क्रॉसिंग के पास से गिरफतार कर लिया S.P. रामकरन नैयर ने बताया कि मृतक शेलेंदर यादव का गाउं के राम अनिल से पुरानी दुश्मनी चल रही थी इसी वज़े से शेलेंदर की हत्या कराने का शड्यंत्र रचा गया योजना के मुताबिक राम अनिल का पुत्र मुकेश यादव वे उसका दोस्त शुशिल गिरी निवासी भैरो भानपूर ने सोंवर की शाम शेलेंदर की गोली मार कर हत्या कर दिया हत्या में राम अनिल की लाइसेंसी पिस्टल और एक रिवॉल्वर का प्रियोग किया गया था गोली शुशिल तिवारी ने मारी थी बाइक मुकेश यादव चला रहा था जनकत जौनपूर के धाना किराकट में विनांख पांच अकूबर को एक घटना हुई थी जिसमें शुरी शेलेंदर यादव जिनकी बेरी की दुकान थी वे अपनी दुकान बंद करके घर जा रहे थे उसी दोरान मनियारा मोड पे अग्याद बाइक सवारा दुआरा उनको गोली मार दी गई थी जिने जिला हस्पताल भेजा गया था तो मिर्त घोशित किया गया था इस संबंद में थाना किराकत पे मुकदमा प्राथ संक्या 345 बाइ 2020 अंतरगत धारा 302 आई पीसी धर्श किया गया था और एकने के लिए तुरन्त स्पी सिटी के निर्देशन में कहीं टीमों का गठन कर दिया गया था और मुझे बताने में खुशी है कि जॉन्पूर पुलिस द्वारा गठना में शामिल अभ्यूक्तों की गिरफतारी कर ली गई है उनके द्वारा जिस हतियार से मृतक पे गोली चलाई गई थी वह हतियार भी उनकी निशान देही पे बरामत कर लिया गया है और इसके साथ साथ इसकी हतिया से जुड़ी जो साजिश है उसका परदाफाश हो गया है इस मामले में हमने तीन लोगों गिरफतार किया है जिन में एक राम अनिल एक सुशी लूफ गोलू गिरी और एक मुकेश यादव हैं इनकी डिटेल प्रेस नोट में दी गई है और इन तीनों को जेल भेज करके इस केस की प्रभावी पैर्वी के लिए इस केस को मॉनीटरिंग सेल में डालेंगे और आगे जो भी अब जो भी प्रग्ति होगी उससे आप लोगों को आपके लाइसेंसिया रिवालवर मुकेश यादव के पिता राम अनिल के नापता है अत् इसके चलते उनको लग रहा था कि शैलेंद्र यादव शायद उनका उनके रस्ते में उसके चलते उन्होंने साजिश रची और उनके बेटे मुकेश यादव और उनके मित्र सुशील गोलु गरी ने इसको अंजाम दिया एक सो बीस भी में राम अनिल और 302 और 120 में सुशी और अब खबर राजधानी जैपूर के जोटवाड़ा थाना शेत्र से जोटवाड़ा थाना पुलिस ने आटो में बैठी सवारी की जेव से नगीने चुराने वाली गुजराती गैंग का खुलासा करते हुए गैंग के तीन बदमाशों को गिरफतार किया है पुलिस उपायोक्त जैपूर पश्शिम प्रदीब मोहन शर्वा ने बताया कि जोटवाड़ा थाना पुलिस ने महेश भाई और जीना भाई परमार और फुलूगडी को गिरफतार किया गया जोटवाड़ा थाना दिकारी विकरम सिंग ने बताया कि 23 अगस्त को चौत मलका सोटीय निवासी गुडामान सिंग कालवाड ने मामला दर्ज करवाया था कि उसकी जेब से नगीनों के पैकेट करीब एक लाग तीस हजार के रखे हुए थे इस दोरान एक ओटोवाला आकर रुका जिसमें पहले से तीन सवारी वे एक साल की बच्ची थी उसे चांदपोल जाना था और उसने कहा बस किराया ही लूँगा आपको भी छोड़ दूँगा वे उस ओटों में बैठ किया जोटवाडा के बाईपास कालवार चेक पोस्ट पुलिया के आगे उसे धमका कर उतार दिया कुछ दूरी पर चलने के बाद जब उसने अपनी जेब चेक की तो नगीने नहीं मिले इस पर पीडी थाने पहुंचा और मामला दर्ज करवाया पुलिस ने मामला दर्ज कर घटना इस तल के पास लगे सीसी टीवी फुटेज खंगाल कर संधिक दुल लोगों पर निग्रानी रखी गई जिस पर हुलिये के अधार पर दस्तयाब कर पूस्ताच की गई पूस्ताच में सामने आया कि आरोपित गुजराती गैंग के लोग दिन में आटो तीन-चार लोगों की संख्या में सवार होकर घुमते हुए अपने टार्गेट की तलाश करते हैं टार्गेट पीडित व्यक्ती मिलने पर उसे आटो रिक्षा में बीच में बिठा कर उसे आगे पीछे खिसकने का बहाने से उसकी जेब से चीरा लगा कर कीमिती समान रुपया घहने चुरा लेते हैं तथा वार्दात करने के बाद टार्गेट को थोड़ा आगे जाकर उतार देते हैं वार्दात के दौरान आरोपित अपने साथ साथ आठ वर्ष की बच्ची रखते हैं जिससे वार्दात करने के दौरान पीडित व्यक्ती को कोई शक ना हो तीनों आरोपियों से घहनता से पूस्ताच की जा रही है वहीं आरोपियों ने पूस्ताच में कई अन्यवार द्याते खुलने की आशंका जताई जा रही है और अब खबर श्री गंगानगर जिले के सूरतगर शेत्र से ग्राम पंचाय संघर 10SGR में बुधवार को नव निर्वाचीत सरपंच बिमला जानदू ने वाड़ पंचो सहीत कार्यभार संभाल लिया इस मौके पर गाम के मौजूदा व्यक्ति शामिल हुए ग्राम विकास अधिकारी तथा परशाशक ने सरपंच को कार्यभार संभल वाया रामसरा जाखडान वै पाली वाला में भी सरपंचों ने कुर्सी संभाल ली रामसरा जाखडान में आर्ती जाखड ने पुझा अर्चना के बाद कुर्सी संभाली पाली वाला सरपंच निरानी देवी ने ग्रामसेवक संदीब कुमार से चार्ज लिया ग्रामसेवक संदीब कुमार ने बताया कि उनके पास सरकार द्वारा परशाशक का कार्या भार भी था अब सरपंच उनने के बाद सरपंच को चार्ज दे दिया है पुर्वविधायक राजेंद्र भादू भी इस मौके पर उपस्तित थे पुर्वविधायक ने कहा कि मेरे कारेकाल में नो नई पंचायतों का घठन हुआ था उनमें से 17 स्टीबी पंचायत भी है इसका भवन अभी बनकर तयार हुआ है पुर्व पंचायत के पास भवन के लिए जमीन नहीं थी, हमने स्कूल भूमी से जमीन लेकर राजीब गांधी सेवा किंद्र बनवाया, नव निर्वाची सर्पंच को पुर्व विधायक ने शुबकामनाई दी, सर्पंच पती ओम दुगेसर ने ग्रामीनों को विश्वाश दिलाया कि वे गांध के विकास की गंगा वहाएंगे, सभी वाडपंचों के सयोग से पंचायत में होने वाले कारियों का एक खाखा तयार कर सरकार को भेजेंगे, ताकि सभी कारिय समय से पूरे हो सके और समर पर बजट आए, इस मौके पर काफी तादाद में ग्रामीन मौ मौजूद थे, पंचायत घर को गुबारो आदी से खुब सजाय गया था, पूरा पंचायत घर एक दुलहन की तरह सजा हुआ था, सुबह 17 बजे महरत के बाद ग्राम सेवक ने सरपंच निरानी देवी को सरपंच पद का कारेभार सौपा, कारेभार नेने के तुरंत बाद ही सरपंच महध्या ने ग्रामीनों के काम करने शुरू कर दिये और अब खबर्ची ताडगर चिले से गंगरार उपखंड के काटी गाउं में कोरोना जागरुकता रेली का आयोजन किया गया रेली का नेतर्तव नौडल अधिकारी एवं पंचायत प्रारंभिक शिक्ष्य अधिकारी प्रामिला यादव, सरपंच प्रातिनीदी सुकदेव गुजर उपसर प्रश्रीमती प्रेम शर्वमा के नेतर्तव में किया गया इस अफसर पर चौराहे पर जन सामान्य को कोरोना से बचाव जानकारी दी गई तथा मास्क वित्रन किये गए रेली में पंचायत शेत्र के सभी कार्मिक उपस्तित थे रेली में समाथ सेवी कैलाश गुज़र सहीद जन प्रतिनीदी उपस्तित थे पंचायत प्रारंभीक शिक्षा अधिकारी प्रमिला यादव वे सरपंच प्रतिनीदी सुखदेव गुज़र ने इस अभ्यान को जन अंदोलन बना कोरोना से बचाव के हर संभव पर्यास करने तथा बीना मास्क नहीं घूमने आधिका अग्रह किया और वहीं जोधपुर जिले के पंचायत समीती लूनी के ग्राम पंचायत लूनावास खारा से सरपंच नाओं में यूवाव वुजुर्गो वे महिलाओं ने उत्सा से मद्दान किया शांती पुर्वक 84.18 परतिशत मद्दान हुआ सरपंच नाओं में भवर कवर ने 1360 वोटों को हासिल कर 55 वोटों से जीत का पर्चम लहराया वहीं लीला ने 1305 वोट लेकर दूसरे इस्तान पर वहत तुलसी 721 वोट लेकर तिसने इस्तान पर रही जीत के बाद भवर कवर को भधाई के लिए ग्रामीनों ने जोश्वय उत्सा से स्वागत कर भधाई दी भवर कवर सरपंच पद पर विजय होने के बाद मेहोजी मंदिर वेद देवी अंतु कवर मंदिर पर आशिरवाद लिया बुदवार कोग रामीनों ने अपसर पंची दुरगा देवी को निर्वी रोद निर्वाचित किया और अब मेरा काम रहेगा weiß विस्कों को साथ लगे गाम की विकास के लेरी पूल कराने का बस्रतियाश करने और आज कि काम के सर्वस्व्व्वति से अफसर्फ्व्व्व मुद्व लिए प्रांशन हो गया किस दोर निर्वद कि रहा किसको स्री मिदी दूगा देवी को सब्सक्राइब करने के लिए बसक्त परियास करें जो गाम की मूलों समझिया हैं जो भी समझिया हैं उन्हों समाधा ने कराने के परियास करें मैं मेरे मादार जी को लिए बसक्राइब करता हो और मैं ये गोषना करता हूं कि आसे ही गाओ समाल सभी अविकास करेंगा ने परचाइब करने के लिए इस और वहीं जालोर चिले के भीनमाल इस्तित साही पैलेस होटल में जिला क्रिकेट संग DCA के चुनाव वे वार्षिक एजियम का आयोजन हुआ RCA के चुनाव प्रेवेक्ष्यक धरम सिंग शेखावत जिला खेल अधिकारी प्रेम सिंग भाटी वे निर्वाचन अधिकारी हिंदूराम चौधरी की उपस्तिती में चुनाव संपन हुए जिला क्रिकेट संग जालोर के अधियक्ष पदपर पुर्व मुख्य सचेत अकरतन देवासी निर्विरोध अधियक्ष निर्वाचित हुए इस दोरान अन्य पदो पर भी चुनाव संपन हुए जिला सचीव पदपर नितिश व्याश जिला वरिश उपाधियक्ष पदपर संजे माथूर कोशा द्यक्ष पदपर पुखराज सुथार सलाकार पदपर शिव नारायन विशनोई प्रेस सचीव पदपर निरंजन व्यास कारेकारिनी सचीव पदपर दिनेश विशनोई सहीत साथ ही जिला उपाध्यक्षपद पर चार सदस्य, उपकोशा ध्यक्षपद पर एक सदस्य, संयुक्त सचिफपद पर दो सदस्य, कारेकारनी सदस्य, पद पर साथ सदस्य, निर्वाचित किये गए, साथ ही कारेकाल चार साल का रहेगा, इस दोरान देवासी ने सभी का आभा करते हुए युवाव को खेल जगत में आगे बढ़ाएंगे दिवासी ने कहा कि मेरा प्रयास रहेगा कि क्रिकेट से जुड़े संसाधनों को उपलब्द करवाएंगे सभी के साथ मिलकर जीले को क्रिकेट में अगरी मिस्तान पर लाएंगे वैं संभाग इस्तर की बड़ी क् किडियों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा इस दोरान चुर्णाव प्रयवेक्षक चुनाव अधिकारी नव निर्वाचित पदादीकारी गन नव निर्वाचित कारेकारीनी सदस्य गन सहीत कई वरिष्ट जन उपस्तित रहे और वहीं जोदपुर्चिले की पंचायद समीती बावडी के नव सिर्जित ग्राम पंचायद सेव की खुर्द में सरपंच सुर्जी देवी मेगवाल ने आज 11 बचकर 15 मिनट पर सरपंच पद का कारेभार ग्रहन कर लिया ग्राम विकास अदिकारी बाखर राम महरा ने सरपंच सुर्जी देवी को कारेभार ग्रहन करवाया सरपंच ने बताया ग्राम पंचायद भवन का निर्मान स्कूली शिक्षा को भड़ावा बाली का शिक्षा पर विशेश थ्यान गरीब परिवार को विकास की मुख्याधारा में लाना उनकी प्रमुख प्रात्मिक ताई होंगी महरा ने बताया ग्राम पंचायत सेव की खुर्द की पहली ग्राम सभा में सरपंच सुर्जी देवी ने पंचायत नवीन भवन निर्मान हेतु गैर मुमकिन आबादी खसरा नंबर निन्यान में बटा एक में नो बीगा जमीन ग्राम पंचायत भवन के लिए प्रस्पारित कर दिया है सरपंच पदग्रैन समारो में उपसरपंच गौमती सरपंच प्रतिनिदीस निम्बाराम पटवारी उर्षया सारन छे बाड़ पंच सहीत गनमान्य नागरी को पस्तित थे स्टेट निउस बुलेटिन में फिलाल के लिए बस इतना ही देखते रहें डिपी के निउस नमस्कार